Welcome to Special Education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो, आप सभी कैंडिडेट को पता है कि हमारी क्लास चल रही थी और आज का ये है क्लास का पार्ट नंबर एट। जिन्होंने पहले वाली क्लासेस नहीं देखी जाके देख सकते हो। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स के कमेंट आए थे कि सर क्लासेस मिल नहीं रही, तो दोस्तों मैंने एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया है और प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया। उस प्लेलिस्ट में जाके अब तक जितनी क्लासेज हुए है या इस वैकेंसी से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस बनाई है जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सारी आपको उस प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, तो जाके आप लोग चेक कर लेना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। बट उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, then please do subscribe the channel, also press the bell icon so you can get all the latest update from our channel. तो चलिए दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। तो आज है चार सितंबर दो हज़ार चौबीस और आज की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम लोग डिस्कस करेंगे, करंट अफेयर का पार्ट डिस्कस करेंगे। इसके अलावा दोस्तों आज एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ, शायद आज शाम से मैं स्टार्ट कर दूँ, चंडीगढ़ की हिस्ट्री से रिलेटेड आपके एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, हो सकता है ज़्यादा क्वेश्चन भी देखने को मिल जाए। तो कल आज शाम से या कल सुबह से मैं आपकी एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ जिसमें कि हम लोग चंडीगढ़ की हिस्ट्री पढ़ेंगे और ये मैं आप लोग को एमसीक्यू फॉर्म में पढ़ाऊँगा, मतलब जो मैंने आप लोग को बुक प्रोवाइड करवाई है। अगर आपने नहीं डाउनलोड की तो जाके डाउनलोड कर लेना, इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में आपको मिल जाएगी, तो वहाँ से पढ़ लेना। और डेली यूट्यूब पर मैं आपको रिवाइज़ करवाता रहूँगा, एमसीक्यू फॉर्म में लेकर आता रहूँगा, आपका रिवाइज़ भी होता रहेगा, आपको ये भी पता लग जाएगा आप जो पढ़ रहे हो आपको याद हो रहा है या नहीं हो रहा, मतलब आपका बढ़िया रिवीजन हो जाएगा। तो ये हिस्ट्री की क्लासेस भी आपकी स्टार्ट हो जाएगी जैसा कि आप लोगों ने बोला था, ठीक है। इसके बाद हम लोग इंडियन पॉलिटी डिस्कस करेंगे, मतलब वन बाय वन करके हम लोग सारे आपके टॉपिक्स कवर करवा देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो और बुक डाउनलोड कर लो और खुद से तैयारी स्टार्ट कर दो। रिवीजन, रिवाइज, याद वो सब मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। तो आज की शुरू करते हैं ये वाली क्लास। आज की सबसे पहली न्यूज़ है सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस लिमिटेड, जिसको सी डी एस एल बोलते हैं, इसके नए एम डी और सी ई ओ बनाए गए हैं। इनका नाम है नेहुल वोरा, ठीक है। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग रिवीजन का पार्ट कम रखेंगे और पढ़ाई ज़्यादा करेंगे, क्योंकि कल कमेंट आया था कि सर आप न्यूज़ कम लेकर आते हो, मतलब कम पढ़ाते हो। तो मेरा ये कहना है कि मैं फालतू न्यूज़ नहीं लेकर आता, वो ही न्यूज़ लेकर आता हूँ जो मुझे लगता है कि ये आपके एग्जाम का पार्ट डेफिनेटली बन सकता है। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसको इसलिए लेकर आए क्योंकि ये इंडिया की सबसे लार्जेस्ट डिपॉजिटरी है, इंडिया की सबसे बड़ी डिपॉजिटरी है जिसका नाम है सी डी एस एल, और इसके नए एम डी और सी ई ओ बनाए गए हैं। तो ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। एग्जाम में सीधा क्वेश्चन भी आ सकता है, स्टेटिक क्वेश्चन बन के कि इंडिया की सबसे लार्जेस्ट, सबसे बड़ी डिपॉजिटरी कौन सी है, तो उसका नाम याद रखना है C D S L. C D S L की फुल फॉर्म भी आ सकती है, डायरेक्ट एब्रीवेशन का क्वेश्चन भी आ सकता है। बुक में मैंने आपको एब्रीवेशन भी सारी लिस्ट दे रखी है।
तो एग्जाम में आपका डायरेक्ट एब्रीविएशन का क्वेश्चन भी आ सकता है कि सी डी एस एल की फुल फॉर्म बता दो। सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस लिमिटेड होती है और इसके नए एम डी और सी ई ओ बनाए गए हैं जिनका नाम है नेहल वोरा। तो ये थी आपकी आज की न्यूज़। अब कल का थोड़ा सा जो हमने कल पढ़ा था उसका रिवीजन कर लेते हैं। नाबार्ड कंसल्टेंसी सर्विस के नए एमडी बनाए गए हैं जिनका नाम है वाई हरगोपाल और प्रोजेक्ट नमन इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया है। ठीक है, ये आपको पता होगा क्यों लॉन्च किया है इंडियन आर्मी ने, ताकि इंडियन आर्मी और उनके फैमिली मेम्बर्स को सहायता प्रदान कर सके। और इस प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट नमन और ये किसने लॉन्च किया है? इंडियन आर्मी ने लॉन्च किया। तो ये हो गया हमारा रिवीजन पार्ट और ये होगी हमारी आज की न्यूज़। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर लेते हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने है, अगला क्वेश्चन आपके सामने है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, इसको भी इंपॉर्टेंट मार्क करना। सी I S F India की एक तरीके से आर्मी टाइप है, आपको पता है, मतलब एक तरीके से फोर्स है जो कि आपके सी ए पी एफ का पार्ट होती है, ये भी आपको पता होगा, इंडियन आर्मी वगैरह सब सी ए पी एफ का पार्ट होती है। तो C I S F central industrial security force के नए डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं, इनका नाम याद रखना है रजविंदर सिंह भाटी। दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, सी I S F के नए डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं राजविंदर सिंह भाटी इनका नाम है। और सी I S F की फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछी जा सकती है, तो सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। अगर आपसे पूछा जाए जो ये जो फोर्स है ये किसका पार्ट होती है, तो ये सी ए पी एफ का पार्ट होती है, ठीक है। और टोटल इसके अंदर सात फोर्सेज आती है सी ए पी एफ में, जिसमें से एक सी I S F है। तो ये सब बेसिक है, ये आपको पता होगा। और अब हम लोग रिवीजन कर लेते हैं, जैसे वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप, ये काफ़ी एक हफ्ते पुरानी न्यूज़ है जो मैंने आपको पढ़ाई थी, तो आप भूल ना जाओ, इसलिए रिवीजन के लिए लेकर आया हूँ। वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप कहाँ पर हो रही है 2024 में, तो ये जॉर्डन के अम्मा में, अम्मान में हो रही है। तो इसको मैंने ट्रिक्स के थ्रू याद कराया था कि रेसलिंग करने में जोर लगता है, तो उससे जॉर्डन आप लोग कमेंट कर सकते हो, और ज़्यादा जोर लगा दो तो अम्मा की याद आ जाती है। तो इस तरीके से आप लोग कमेंट कर सक-, मतलब याद कर सकते हो, ट्रिक के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन, इसको भी इंपॉर्टेंट मार्क करना। लोरियल कंपनी का नाम सुने सुना होगा आप लोगों ने, जो हेयर डाई हेयर कलर्स वगैरह बेचती है। तो लोरियल कंपनी ने अपने नए ब्रांड एम्बेसडर बनाए हैं। ब्रांड एम्बेसडर बेसिकली वो होते हैं जो इनके ब्रांड को प्रमोट करते हैं ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इनका प्रोडक्ट खरीदें। तो लोरियल कंपनी के नए ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं जिसका नाम है आलिया भट्ट। ये आज ही नए बनाए गए हैं और इससे पहले जो ऐश्वर्या राय है वो ब्रांड एम्बेसडर थी, तो ऐश्वर्या के साथ अब आलिया भट्ट को भी ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया है। I think clear होगा। ऐश्वर्या राय तो आपको याद होगा क्योंकि टीवी पे इस कंपनी की बहुत ऐड दिखी हुई है, ऐश्वर्या राय ऐड करती है। तो इसके साथ साथ अब आलिया भट्ट भी इसकी ब्रांड एम्बेसडर बन चुकी है। I think ये भी क्लियर होगा। तो चलिए अब रिवीजन पार्ट में मूव कर लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं। आज एमसीक्यू फॉर्म नहीं ला पाया रिवीजन के, तो कल से आपको एमसीक्यू फॉर्म में भी रिवीजन का मिल जाएगा, ठीक है।
आ, इसको इंपॉर्टेंट मार्क करना है, इसलिए मैं ये रिवीजन के लिए लेकर आया हूँ। I think यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आ, इंडिया ने 2015 से लेकर 2021 में फसलों में काफ़ी भारी नुकसान हुआ है, तो आपको याद रखना है सूखे के कारण, ड्रोट के कारण 35 मिलियन हेक्टेयर का फसलों का नुकसान हुआ है और ज़्यादा बारिश होने के कारण 33.9 मिलियन हेक्टेयर फसलों का नुकसान हुआ है इंडिया में। और टाइम पूछे तो ये भी याद रखना है 2015 से 2021 की यहाँ पे बात हो रही है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। I think आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी, अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए आगे मूव कर लेते हैं। और आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और शेयर करूँ दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा टेलीग्राम या फिर WhatsApp Group नहीं ज्वाइन किया तो जाके ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम पर बहुत जल्दी जैसे ही हमारे एक थाउजेंड या वन थाउजेंड एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे टेलीग्राम पर, तो मैं उसमें आपकी क्विज स्टार्ट कर दूंगा, जिसमें आपकी जीके भी रिवाइज हो जाएगी, करंट अफेयर भी रिवाइज हो जाएगा, जितने भी आपके टॉपिक्स है वो सारे रिवाइज हो जाएंगे, Chandigarh से के रिगार्डिंग हिस्ट्री वगैरह सब कुछ रिवाइज करा दूंगा एमसीक्यू के फॉर्म में टेलीग्राम ग्रुप पर, ठीक है। तो ज्वाइनिंग कर लो, जैसे ही वन थाउजेंड सब्सक्राइबर या फॉलोवर्स हो जाएंगे तो मैं आपको वहाँ पे क्विज स्टार्ट कर दूंगा, तो एग्जाम आने तक आपकी काफ़ी चीज़ें कवर हो जाएगी। तो चलिए आज की इस न्यूज़ के बारे में बात कर लेते हैं। नए इंडिया ने नया लॉ कमीशन बनाया है और इंडियन सरकार ने, भारतीय सरकार के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम याद रखना है द्रौपदी मुर्मू, ठीक है। इन्होंने नया लॉ कमीशन बनाया, कानून का कमीशन बनाया और इसके चेयरमैन बनाए हैं, इसको याद रखना है, इनके चेयरमैन है जस्टिस राज अवस्थी। तो जस्टिस राज अवस्थी आपके जज रह चुके हैं, तो ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आप लोग कोर्ट का एग्जाम देने जा रहे हो, तो इसको भी आप लोग इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ठीक है। दोबारा रिपीट कर देता हूँ, इंडियन सरकार ने, भारतीय सरकार ने नया कानून कमीशन बनाया, लॉ कमीशन बनाया, इसके चेयरमैन बनाए गए हैं जस्टिस राज अवस्थी, ये आप लोग को याद रखना है, ठीक है। तो इसको इस तरीके से याद कर सकते हो, अ, कानून पर अब राज राज करेंगे, मतलब जिसके पास कानून होता है वो राज करता है। इस तरीके से आप लोग कनेक्ट करके ट्रिक के थ्रू याद कर सकते हो। तो चलिए आगे मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो, इंडिया का पहला, अब ये भी मैं इसलिए लेके आया हूँ क्योंकि ये इंडिया का पहला है, इसलिए इम्पोर्टेंट बन जाता है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इंडिया का पहला पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल बनाया गया है जो कि पॉल्यूशन को कंट्रोल करेगा। इस टाइम आपको पता है पॉल्यूशन की समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है, स्पेशली इंडिया में, और इंडिया को, इंडिया का पॉल्यूशन कंट्रोल करने के लिए पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल बनाया गया है जिसका नाम है समुद्र प्रताप, और इसको गोवा में लॉन्च किया गया, ये आपको याद रखना है। दोबारा रिपीट कर देता हूँ, इंडिया का पहला पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल बनाया गया जिसको गोवा में लॉन्च किया गया और इसका नाम है समुद्र प्रताप, ये आपको याद रखना है। आगे मूव कर लेते हैं। अ, एक नई स्कीम लॉन्च की गई है सरकार के द्वारा, स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, ये राज्य सरकार के द्वारा ये लॉन्च की है, जिसका नाम है वृंदावन ग्राम स्कीम, और ये मध्य प्रदेश ने लॉन्च किया है। तो मध्य प्रदेश से रिलेटेड मैंने एक फैक्ट और यहाँ पे ऐड कर दिया जो कि कल मैंने आपको पढ़ाया था। मध्य प्रदेश ने एक और स्कीम लॉन्च की है जिसका नाम है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम। तो अब मध्य प्रदेश से रिलेटेड आपकी दो न्यूज़ होगी, एक होगी वृंदावन ग्राम स्कीम, एक होगी आपकी एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड स्कीम, दोनों आपकी मध्य प्रदेश के द्वारा रिलीज़ की गई है। तो ये थी आज की क्लास, आज छोटी सी क्लास है, कल मैं आपका इसमें और भी ऐड कर लूँगा। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बुक डाउनलोड नहीं की तो बुक जाके डाउनलोड कर सकते हो। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टेलीग्राम का, व्हाट्सएप का ग्रुप का लिंक, सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना। और कोई डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना।